Hello everyone, my name is Parth, welcome back to my YouTube channel. तो जब हमने सोशल हेल्थ चैप्टर पढ़ा था तो बहुत सारे लोगों ने कमेंट करके बताया था कि they are also addicted to their phones just like I was once upon a time. सुबह उठते ही आंख खोलते ही फोन उठाना है, जहां हम जाएंगे फोन अपना साथ में लेकर जाएंगे, संभाल कर यूज करना, कहीं अंदर गिर ना जाए, गिर गया तो बहुत नुकसान हो जाएगा। खाना खाते वक्त भी दो मिनट की शांति नहीं है, हाथ में फोन होना बहुत जरूरी है, स्क्रोल करते रहना है, कुछ ना कुछ उसके ऊपर देखते रहना है। एंड रात को भी बिफोर गोइंग टू स्लीप इस तरह उल्लू की तरह हम अपने फोन के पीछे लगे हुए हैं। आज के टाइम पे एक इंसान ऑन एवरेज तीन घंटे अपने फोन के पीछे बर्बाद करता है पर डे। तो अगर मैं पूरे साल की बात करूं तो एक साल में हम 1095 आवर्स अपने फोन के पीछे बर्बाद कर रहे हैं, which is equivalent to 45 days, 45 दिन। आउट ऑफ 365 डेज 45 डेज हम हमारे फोन के पीछे डाल रहे हैं। इतना सारा टाइम कुछ अच्छा करने के लिए यूटिलाइज किया जा सकता था। तो how to overcome phone addiction, इसका सॉल्यूशन मैं डायरेक्टली तुमको देने वाला नहीं हूं। अपना चैनल साइंस का चैनल है, तो हम साइंटिफिकली पहले समझेंगे कि ये हो क्यों रहा है, why do we get addicted, ये हैबिट क्यों फॉर्म होती है, पहले ये हम समझ लेंगे, फिर मैं आपको बताऊंगा इसका solution, how to overcome phone addiction. Every time you feel happy, excited और मोटिवेटेड, तुम्हारे ब्रेन में एक केमिकल रिलीज होता है, एक न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज होता है called as dopamine. This dopamine is associated with feeling happy और एक्साइटेड। सिंपल भाषा में जितनी जितनी बार डोपामाइन रिलीज होगा तुम्हें खुशी फील होगी या फिर एक्साइटमेंट फील होने वाली है। जब भी हम अपना फोन यूज करते हैं तो कुछ ना कुछ एक्साइटिंग सामने आते रहता है। कोई फनी video देख लिया, कोई रील देख लिया, कोई पोस्ट देख लिया, मीम देख लिया, या फिर तुम्हारे दोस्त ने कुछ पोस्ट किया हुआ है। जब भी कुछ एक्साइटिंग या फनी सामने आता है तो ब्रेन में क्या रिलीज होगा, dopamine, and you will feel happy. तो ब्रेन के अंदर एक कनेक्शन बन चुका है, फोन चलाना is equal to happiness, using your phone is equal to happiness, ये इक्वेशन तुम्हारे दिमाग में बन चुका है। एंड जब भी तुम कुछ पोस्ट करते हो, तुमने कोई स्टोरी डाली, video डाला, रील डाला, पिक्चर अपलोड किया, तुम घड़ी घड़ी जाके चेक करते रहते हो कितने व्यूज आए, कितने लाइक्स आए, किसने कमेंट किया, क्या कमेंट किया, करते हो ना? क्यों करते हो? जब भी तुम जाके वहां देखोगे एंड अगर ज्यादा व्यूज हैं, ज्यादा लाइक्स हैं, तो ब्रेन में डोपामाइन रिलीज होगा and you will feel happy. तो उस डोपामाइन के लिए हम घड़ी घड़ी जाके चेक करते रहते हैं, ठीक है। एंड इंटरनेट पर हर चीज फनी नहीं है, हर चीज एक्साइटिंग नहीं है, तो हम घंटों तक स्क्रोल करते रहते हैं to find that excitement, to find that funny thing.
To find that next dopamine hit. हम आधा पौना घंटा सिर्फ स्क्रोलिंग के पीछे डाल देते हैं। बात समझ में आ रही है? तो ये एक चीज समझ लो, the dopamine reward loop. Brain ने क्या कनेक्शन बना रखा है? Phone is equal to happiness. जब भी तुम अपना फोन उठाते हो, स्क्रोल करते हो, कुछ एक्साइटिंग दिखता है तो क्या रिलीज होगा? Dopamine, and you will feel happy. लेकिन डोपामाइन ऐसी चीज है ना जो इमीडिएटली मेटाबोलाइज हो जाती है, उसके जो लेवल्स हैं वो फटाक से डिक्रीज हो जाते हैं। तो again you feel the urge, वो इच्छा जागृत हो जाती है कि फिर से अपना फोन उठाएं एंड स्क्रोल करना शुरू करें एंड कुछ एक्साइटिंग या कुछ फनी ढूंढें। तो ये एक साइकिल बन जाती है। एंड जितनी बार एक बिहेवियर रिपीट होता है इट बिकम्स अ हैबिट. तो जितनी बार ये साइकिल रिपीट होगी ये क्या बन जाएगा? एक हैबिट बन जाएगा। सिंपल, यहां तक बात समझ में आ गई। अब एक सिनारियो समझ लो। मान लो कल तुम्हारी एग्जाम है, तुम्हारे क्लासेस में या तुम्हारे स्कूल में कोई टेस्ट है, तुम्हारी पढ़ाई नहीं हुई है, सिलेबस बहुत बाकी है एंड अब स्ट्रेस आना शुरू हो रहा है, एंग्जाइटी आ रही है, थोड़ा सा डर भी लग रहा है। तुम्हारे दिमाग ने क्या कनेक्शन बनाया था? Phone is equal to happiness. तो जब भी थोड़ा स्ट्रेस आ जाएगा, थोड़ा डर, एंग्जाइटी आ जाएगी, इमीडिएटली इच्छा होती है फोन उठाने की, to find that excitement and happiness, to find that dopamine hit. तो अंदर से वो जो फील आता है ना, अरे पांच मिनट यूज कर लेता हूं फिर पढ़ूंगा, दस मिनट यूज कर लेता हूं फिर पढ़ूंगा, सवा तीन हो रहे हैं, पंद्रह मिनट, साढ़े तीन को पढ़ूंगा, पंद्रह मिनट फोन यूज कर लेता हूं, फिर दो घंटे कंटिन्यूअस अनइंटरप्टेड पढ़ाई करूंगा। तो वो जो फील आती है, वो जो झूठ तुम खुद को बोलते हो, वो कहां से आ रहा है? यहां से आ रहा है। सारा कार्यक्रम डोपामाइन का है। एंड ऑफकोर्स और भी कुछ केमिकल्स होते हैं, लेकिन dopamine is the major contributor to this habit. तो ये बात समझ में आ गई। अच्छा, नॉट ओनली दैट, हम तो एडिक्टेड हैं, लेकिन हमारे माँ बाप भी एडिक्टेड हैं। मैं खुद देखता हूं मेरे घर पे पप्पा मम्मी सुबह सुबह यूट्यूब खोलकर उसके ऊपर टाइम पास कर रहे हैं, व्हाट्सएप देख रहे हैं, मैसेजेस का रिप्लाई कर रहे हैं। तो जो लोग हमें बोलते हैं कि फोन से दूर रहो, फोन से दूर रहो, वो खुद फोन को एडिक्टेड हैं, लेकिन उन्हें पता नहीं है। So this problem is universal, सिर्फ हम नहीं है, सबकी तकलीफ है ये। तो कहानी तो समझ में आ गई, रीजन समझ में आ गया, अब इसका सॉल्यूशन देखते हैं, how to overcome your phone addiction. देखो भाई, किसी भी बैड हैबिट को अगर ब्रेक करना है तो उसके चार बेसिक स्टेप होते हैं, ठीक है। इसको हम इस तरह से समझ सकते हैं। सबसे पहले make it invisible, step number one. Step number two होता है make it difficult. Step number three होता है make it unsatisfying. Step number four होता है replace a bad habit with a good habit. ये सारी बातें तुमको एक एक करके विस्तार में बताऊंगा। Step number one, make it invisible. Distractions को कर दो गायब, आंख के सामने नहीं आने चाहिए। अब यूट्यूब का एल्गोरिदम इतना ज्यादा पावरफुल है ना, तुम उसके ऊपर एक video देख रहे हो, वैसा ही दूसरा video रिकमेंड करेगा, फिर तीसरा, फिर चौथा, फिर पांचवा, धीरे धीरे करके इतना अंदर घुस जाओगे, बाहर ही नहीं निकल पाओगे।
तो ऐसे टाइम पे क्या करना है, जो भी डिस्ट्रैक्टिंग चैनल्स हैं, जो अननेसेसरी वीडियोस बना रही है या फिर क्लिकबेट वाले वीडियोस बना रही है, उसको डाल दो डोंट रेकमेंड पर। चैनल दिखनी ही नहीं चाहिए। बात खत्म हो गई। पॉइंट नंबर टू, हम बहुत सारे ऐप्स यूज करते हैं एंड हर एक ऐप नोटिफिकेशन भेजते रहता है। कुछ ऐसे ऐप्स हैं जिसका नोटिफिकेशन घड़ी घड़ी एक एक दो दो मिनट पर आते रहता है। इंस्टाग्राम हो गया, Facebook हो गया। इन सारे अननेसेसरी ऐप्स को, इनके नोटिफिकेशंस को डिसेबल कर दो, म्यूट पे डाल दो। म्यूट से याद आया, व्हाट्सएप पर भी बहुत सारे ग्रुप्स होते हैं, स्कूल का ग्रुप होता है, क्लास का, फैमिली का, फ्रेंड्स का, सबको म्यूट पे डाल दो। ये तो डालते ही हो। एंड इसके अलावा और भी कुछ लोग होते हैं जो फॉरवर्ड मैसेजेस भेजते रहते हैं, good morning, good night, funny video, नहीं देखना, उनको भी म्यूट पे डाल दो। फिर बहुत सारे unnecessary calls and messages, text messages आते हैं, सेल्स के, मार्केटिंग के, उनको भी कर दो ब्लॉक एंड रिपोर्ट स्पैम। नहीं आना चाहिए कॉल, नहीं आना चाहिए मैसेज। फिर कुछ ऐसे डिस्ट्रैक्टिंग ऐप्स जो होते हैं, Facebook है, इंस्टाग्राम, स्नैपचैट, नेटफ्लिक्स, इनको सबको डाल दो कोने में, होम स्क्रीन पे मत रखो, अंदर डाल दो। सामने नहीं रहेंगे तो डिस्ट्रैक्शन थोड़ा कम हो जाएगा। एंड लास्टली, फोन को गायब कर दो। मैं मेरा फोन या तो ड्रॉअर में डाल देता हूं या तो पिल्लो के नीचे डाल देता हूं। आंख के सामने नहीं रहेगा तो चेक नहीं करूंगा। तुमसे अगर कंट्रोल नहीं हो रहा है तो तुम्हारे माँ बाप को दे दो फोन, बड़े भाई बहन को दे दो, या फिर दूसरे किसी रूम में जाके रख दो। बहुत जरूरत पड़ेगी तब जाके फोन को उठाना है, अदरवाइज उसको चेक नहीं करना है। यहां तक बात समझ में आ गई। ये हो गया make it invisible. Step number two, make it difficult, मुश्किल बना दो। हमारे सबके फोन में होता है फिंगरप्रिंट स्कैनर या फिर फेस अनलॉक। फोन बहुत इजीली अनलॉक हो जाता है, हाथ में लेते ही खुल जाता है एंड खुल जाते हैं वो apps, Instagram, Facebook, YouTube, and घुस जाता है तुम्हारा आधा पौना घंटा। तो सबसे पहले सेटिंग में जाकर फिंगरप्रिंट कर दो डिलीट, फेस अनलॉक कर दो डिलीट, एंड फोन के ऊपर डाल दो एक लंबा चौड़ा पासवर्ड। इजी पासवर्ड डालना, लेकिन लंबा डालना। फोन खोलते वक्त मेहनत करनी पड़नी चाहिए, ठीक है। तो थोड़ी डिफिकल्टी बढ़ जाएगी तो फोन खोलने की इच्छा थोड़ी कम हो जाएगी। डिफिकल्टी को और बढ़ाना है तो जाओ ऐप लॉक में, एंड ऐप लॉक में जाके जितने भी डिस्ट्रैक्टिंग ऐप्स है ना, उनके ऊपर डाल दो एक लंबा चौड़ा पासवर्ड। तो सबसे पहले फोन खोलते वक्त मेहनत करनी है, फिर ऐप खोलते वक्त भी डबल मेहनत करनी पड़ेगी। डबल डिफिकल्टी तो इच्छा थोड़ी और कम हो जाएगी, डिस्ट्रैक्शन थोड़ा और कम हो जाएगा। स्टेप नंबर टू, जितने भी डिस्ट्रैक्टिंग ऐप्स हैं जिनकी कोई अर्जेंसी नहीं है उनको डिलीट कर दो। इंस्टाग्राम हो गया, Facebook हो गया, देखो उनके बिना तुम्हारा काम अटक नहीं जाएगा, तुम मर नहीं जाओगे, तो उनको डिलीट कर दो। जब भी चेक करना होगा वापस इंस्टॉल करो। मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी तो डिस्ट्रैक्शन थोड़ा और कम हो जाएगा, इच्छा थोड़ी और कम हो जाएगी। And lastly, don't be this person. Bed में पड़े पड़े आधा पौना एक घंटा तुम फोन चला रहे हो, फोन को स्विच ऑफ कर दो एंड दूर रख दो, अपने पहुंच से बहुत दूर रख दो। फोन स्विच ऑफ होगा तो भी अलार्म बजेगा। एंड इसका एक और फायदा है, जब तुम सुबह उठोगे फोन स्विच ऑफ है तो तुम नोटिफिकेशन चेक करने में आधा पौना घंटा नहीं डालोगे। फोन को स्विच ऑन मत करो, उठो, जाओ, फ्रेश हो जाओ, पॉटी करो, ब्रश करो, माँ बाप से बात करो, 10-15 मिनट बैठो, फिर फोन को स्विच ऑन करना। ठीक। Step number 3, make it unsatisfying. Phone use करते वक्त इतना मजा क्यों आता है? जो ऐप्स हम यूज करते हैं ना, they are very colourful, they are vibrant, and just like a butterfly and भंवरा, हम उसके आजू बाजू भिनभिनाते रहते हैं। We are attracted to the colours. तो क्यों ना हम इन कलर्स को खत्म कर दें। अब ये करने के लिए आपको पहले डेवलपर ऑप्शंस चालू करने पड़ेंगे। अगर आपको नहीं आता है करने के लिए तो एक बार गूगल कर लो। आफ्टर दैट सेटिंग्स में जाके सर्च करो मोनोक्रोमेसी, तो वहां पर ऑप्शन आएगा सिम्युलेट कलर स्पेस। वहां पर मोनोक्रोमेसी को सिलेक्ट करो, तुम्हारा फोन हो जाएगा ब्लैक एंड व्हाइट। जो वो कलरफुल वाली अपील थी ना, वो अपील कम हो जाएगी, फोन को यूज करने की इच्छा थोड़ी और कम हो जाएगी। ठीक है। एंड दूसरी बात, always track your screen time. कितना टाइम तुमने फोन के ऊपर बर्बाद किया वो तुम्हें पता होना चाहिए। उसके लिए go to settings and search digital wellbeing and parental control. यहां पर तुम तुम्हारा डेली यूजेज ट्रैक कर सकते हो, कितना टाइम फोन के ऊपर स्पेंड किया है, तुम्हारा वीकली एवरेज कितना है वो भी तुम्हें पता चलेगा, एंड कौन से ऐप पे सबसे ज्यादा टाइम स्पेंड हुआ है वो भी पता चलेगा। तो जो तुम्हारा डिस्ट्रैक्टिंग ऐप है ना, जिस पे सबसे ज्यादा टाइम वेस्ट हो रहा है, उसके ऊपर तुम एक टाइम लिमिट सेट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, व्हाट्सएप पर मैंने 1.5 घंटे की लिमिट सेट की हुई है। So after 1.5 hour of usage WhatsApp will be paused for the rest of the day. सीधा कल खुलेगा अभी। तो तुम भी तुम्हारे जो डिस्ट्रैक्टिंग ऐप्स हैं उनके ऊपर एक टाइम लिमिट सेट कर सकते हो। एंड लास्टली, इस एक्सपीरियंस को और ज्यादा अनसेटिस्फाइंग बनाना है तो वॉलपेपर रख दो। Don't waste your time. ऐसे और भी बहुत सारे वॉलपेपर्स तुमको मिल जाएंगे। जितनी भी बार फोन खोलोगे तुम्हें पता है बैक ऑफ द माइंड कि तुम तुम्हारा टाइम बर्बाद कर रहे हो। सामने लिखा हुआ है डोंट वेस्ट योर टाइम, अंदर से आवाज आएगी भाई फोन रख दे, काम बाकी है। ठीक है, तो stop wasting your time and जो पेंडिंग काम है वो कंप्लीट करो। Step number 4, replace a bad habit with a good habit. हमने बात की थी जब भी थोड़ा सा स्ट्रेस आ गया, एंग्जाइटी आ गई या फिर डर लगने लगा, तो अंदर से अर्ज आती है ना फोन को यूज करने की। We crave that dopamine hit and we end up spending time on our phone. ये बुरी आदत है। तो इस बैड हैबिट को एक अच्छी हैबिट से रिप्लेस करना है, ऐसी हैबिट जो हमें खुशी देती है। फॉर एग्जाम्पल, जब भी मुझे स्ट्रेस आ जाता है, एंग्जाइटी आती है, तो मैं मेरे जो गिटार है उनको उठा लेता हूँ, 10-15 मिनट प्रैक्टिस कर लेता हूँ। प्रैक्टिस भी हो जाती है, एट द सेम टाइम मैं फ्रेश हो जाता हूँ and I can get back to work. तो तुम्हारे पास भी ऐसा कुछ तो होगा ना, एक छोटी सी हॉबी होगी जो तुम्हें खुशी देती है।
For example, instead of picking up the phone, बहुत सारे लोग स्केच कर सकते हैं, थोड़ा सा ड्राइंग कर सकते हैं। कुछ लोग डायरी मेंटेन करते हैं, थोड़ा उसमें एक पैराग्राफ या फिर एक पेज लिख लो, नीचे जाओ, वॉक करके आओ दस मिनट, एक्सरसाइज कर लो, दस पुशअप मार लो, दस स्क्वाट कर लो, मेडिटेशन कर सकते हो, माँ बाप से जाके बात करो, तुम्हारा बड़ा भाई बड़ी बहन उनको जाके परेशान करो। Do something else instead of picking up the phone. ऐसा कुछ करो, कुछ दूसरा करो जो तुम्हें खुशी देता है। एक बैड हैबिट को दूसरे गुड हैबिट से रिप्लेस कर दो, सिंपल। अच्छा, अब कल जब मैं ये video बना रहा था ना, तो मुझे भी हल्का सा स्ट्रेस था, बहुत सारी प्लानिंग करनी थी, बहुत सोचना था। तो आई वॉज प्रैक्टिसिंग दिस छोटा सा पीस ऑन माई गिटार, ठीक है। I want you people to guess the song and Marathi people, this one's for you. तो भाई और बहनों, आई होप ये चार स्टेप बहुत सिंपल है, आप इन्हें फॉलो कर पाओगे and you will also overcome your phone addiction. ये video बनाने के लिए थोड़ा सा समय लग गया यार, एक दो हफ्ते लग गए, बिकॉज ये सारे स्टेप्स मैं अपने ऊपर अप्लाई कर रहा था and they are highly highly effective. मेरा फोन पूरे दिन में कहीं कोने में पड़ा होता है एंड मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जिन लोगों को मुझसे बात करनी है दे कैन कॉल मी और they can message on WhatsApp. जब मैं फ्री हो जाता हूं, सारे काम खत्म हो जाते हैं, तब जाके मैं इंस्टाग्राम या फिर Facebook या फिर मेल्स चेक करता हूं, and that too for a very short time. उसके बाद मेरे पास बहुत सारा समय बच जाता है जो मैं अपने फ्रेंड्स को, फैमिली को, हॉबीज को एंड मेरे काम को दे पाता हूँ। So I hope the video is helpful. आप भी इन स्टेप्स को फॉलो कर पाओगे। कोई दिक्कत आती है तो please do let me know in the comments and thank you so much for watching. मिलते हैं इन द नेक्स्ट video.